तो दोस्तों, आज हम बात करते हैं Sensex के बारे में। आप यहाँ देख सकते हैं Sensex के बारे में हम बात कर रहे हैं। Sensex, अब बहुत लोगों के दिमाग में क्वेश्चन ये आता है कि Sensex है क्या। हमने बहुत बार Sensex सुना है कि Sensex 400 पॉइंट, 500 पॉइंट बढ़ गया, Sensex गिर गया। काफ़ी लोग इससे पैसे कमा पाते हैं, पैसे लोग कुछ गवा पाते हैं। पर अब क्वेश्चन ये उठता है कि ये Sensex एक्चुअल में है क्या, ये होता क्या है, कब बढ़ता है, कैसे बढ़ता है। कॉमर्स स्टूडेंट को पर्टिकुलरली ये जानना बहुत ज़रूरी है कि Sensex है क्या। तो पहले हम बात करते हैं कि ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, थोड़ा सा डिस्कशन करेंगे हम बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के बारे में। ये एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। जब भी हम किसी भी सिक्योरिटी में, जिसे हम शेयर बोलते हैं बेसिकली, अगर उसमें ट्रेडिंग हमें करनी है तो हम जो ट्रेडिंग होगी वो थ्रू Stock Market में ही होगी। फर्स्ट टाइम ट्रेडिंग जो होती है वो होती है, उससे बोलते हैं हम IPO, initial public offering. But जो सब्सिक्वेंट ट्रेडिंग जो की जाती है वो हमेशा एक स्टॉक एक्सचेंज में की जाती है। और इंडिया में basically twenty plus stock exchanges available हैं। उनमें से जो बहुत ही फेमस हैं वो दो हैं, जिसे हम बोलते हैं NSE national stock exchange and BSE. BSE stand for Bombay stock exchange. तो बेसिकली बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज 1875 में बना था और बहुत ही पुराना, आप कह सकते हैं एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज जो है वो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है। तो किसी भी चीज के पीछे बेसिकली ये कंपनी है, इसे बोलते हैं BSE लिमिटेड। तो इसके पीछे कोई विजन होता है कि वो क्या सोचता है, दूरदर्शिता क्या है। तो इसका विजन जो है वो कहता है इमर्ज करना खुद को प्रीमियर इंडियन स्टॉक एक्सचेंज, मतलब बहुत ही क्वालिटी वाला, best quality Indian stock exchange बनना चाहता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। और ये क्या चाहता है, बेस्ट इन क्लास, मतलब इसके जो क्लास में है बेसिकली, जैसे एनएससी, BSE है, दिल्ली स्टॉक एक्सचेंज है, उनमें से ये बेस्ट बनना चाहता है with using global practice in technology. जो भी टेक्नोलॉजी पूरी दुनिया में यूज हो रही है वो ये, ये भी यूज करना चाहता है। कौन? Bombay stock exchange. Product innovation, नए नए प्रोडक्ट मार्केट में लाना चाहता है and to provide customer service. Without any customer service, without any customer satisfaction कोई भी कंपनी अच्छे से फंक्शन नहीं कर सकती। तो ऑब्वियस सी बात है ये सब होगा कैसे? अब काफी लोगों ने BSE सुना भी नहीं होगा, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। पर अगर मैं बात करूं Sensex की, तो Sensex के बारे में ऑलमोस्ट सारे लोग जानते होंगे।
कि Sensex क्या है? Sensex बढ़ रहा है, 46,000 पार कर चुका है Sensex अभी दिसंबर में, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 46,000 पार कर चुका है। ऐसा हिस्ट्री में पहली बार हुआ है। आप Sensex जानते हो पर BSE शायद लोग नहीं जानते होंगे। तो बेसिकली Sensex क्या है? ये बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का BSE का इंडेक्स है। इंडेक्स मतलब सूचकांक। अब थोड़ा इसे सरल भाषा में समझते हैं। अगर मैं कहता हूँ इंडिया की economy अच्छा परफॉर्म कर रही है, मुझे कैसे पता लगेगा? तो हम चेक करते हैं जीडीपी फिगर। अगर मैं कहते हैं आपको बुखार है तो आप क्या चेक करते हो? आप थर्मोमीटर चेक करते हो। तो बेसिकली Sensex क्या है? It's nothing but a thermometer with which we can check the performance of BSE और performance of Indian economy, Indian stock market. Stock market की परफॉर्मेंस को ये बताता है कि क्या Stock market अच्छा काम कर रही है, क्या Stock market अच्छा काम नहीं कर रही है, मतलब क्या कंपनी में ग्रोथ है। जब भी कंपनी में ग्रोथ होगी, कंपनी का मार्केट प्राइस, शेयर का मार्केट प्राइस बढ़ेगा और Sensex भी उसके साथ बढ़ेगा। तो जो Sensex है बेसिकली वो टर्म जो गिवन है, ये Sensex जो टर्म आप देख रहे हो Sensex, ये दो वर्ड से मिलके बनी है। एक वर्ड है आपके पास सेंसिटिविटी और दूसरा वर्ड आपके पास जो है वो है इंडेक्स। तो सेंसिटिविटी में से एस ई एन एस यहाँ से लिया हुआ है और इंडेक्स में से ई एक्स, ये वर्ड नहीं आएगा, इंडेक्स। तो इन दोनों को वर्ड को मिला के जो टर्म बनी है वो बनी है Sensex. और ये टर्म किसने दी थी? एक Stock market में स्टॉक एनालिस्ट थे बेसिकली, उनका नाम है दीपक मोहानी। और ये टर्म गिवन कब है इनके द्वारा? 1986 से ये टर्म यूज की जाती है Sensex. उससे पहले BSE सेंसिटिव इंडेक्स यूज किया जाता था, बहुत टफ पड़ता था बोलना BSE सेंसिटिव इंडेक्स। तो दीपक मोहानी जो उस समय BSE में काम करते थे, उन्होंने इजी करने के लिए ये टर्म यूज की जिसे हम बोलते हैं Sensex. और आज ये ग्लोबल ब्रांड है। इवन यहाँ पे इसके एक इशू भी हुआ था, दीपक मोहानी और BSE के बीच में एक टसल भी था रिगार्डिंग द ट्रेडमार्क। BSE ने ट्रेडमार्क फाइल किया था 2005 के बाद, जबकि मोहानी ने कहा था कि ये टर्म मैंने कॉइन की है, तो ये इस पे आप ट्रेडमार्क नहीं ले सकते। चलो आगे बढ़ते हैं।
तो Sensex के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन हमें समझ में आ गई है। तो Sensex का जो बेस ईयर है वो है 1978-79। उस समय हमने Sensex का जो पॉइंट थे वो थे 100। इट मींस 1978-79 में BSE Sensex पहली बार शुरू हुआ और उस समय उसको BSE सेंसिटिव इंडेक्स बोलते थे। 86 के बाद Sensex टर्मिनोलॉजी स्टार्ट हुई थी। तो उसका पॉइंट क्या है? 100। और आज की डेट में कितना हो चुका है? 46,000 क्रॉस कर चुका है। इट मीन्स अगर 1978-79 में अगर आपने 100 रुपीज Sensex में इन्वेस्ट किए होते तो आज की डेट में वो अमाउंट 46,000 हो चुका होता। You know, you can see the return. So basically Sensex है क्या, ये हम जानेंगे थोड़ी देर में इसी वीडियो में। कैसे कैलकुलेट किया जाता है, क्या methodology यूज की जाती है, वो सब इसी वीडियो में हम जानेंगे फ्यूचर में। तो देखिए बेसिकली इसमें तीस, थर्टी कॉन्स्टिट्यूएंट कंपनीज को लिया जाता है। ये इंडेक्स किस चीज का है? 30 कंपनी का है। और कंपनी कौन-कौन सी हो सकती हैं? The companies which are largest, तो बहुत बड़ी कंपनीज हैं। मोस्ट लिक्विड, लिक्विड का मतलब होता है basically when we can convert anything into cash. Finance के टर्म में लिक्विडिटी का मतलब क्या होता है? When something is converted into cash without much depreciation in its value, बिना वैल्यू ज्यादा कम किए अगर वो कैश में कन्वर्ट की जा सकती है तो we can call that liquid. And financially sound company, मतलब कंपनी के पास काफी अच्छा खासा पैसा है, कंपनी लिक्विड है और कंपनी काफी बड़ी कंपनी है। उन 30 कंपनी का वेटेड एवरेज है, उसे हम बोलते हैं Sensex. थोड़ा मुश्किल हो रहा होगा समझना, कोई नहीं, आगे पढ़ते रहिए। आज हम आपको Sensex के बारे में काफी डिटेल में बताने वाले हैं। तो जो Sensex है वो इंडिया में ही नहीं, इंटरनेशनली भी ट्रेड किया जाता है। As you can see, E U R E X मतलब यूरोपियन स्टॉक एक्सचेंज, वहाँ पे भी ट्रेड किया जाता है। It is traded in BRICS nation. BRICS में basically Brazil, Russia, India, China and South Africa होते हैं। क्योंकि इंडिया का है ये, तो ऑलरेडी ऑब्वियस सी बात है, इट्स क्वाइट ऑब्वियस कि इंडिया में ट्रेड होगा ही होगा। But it is being traded in Brazil, Russia, China and South Africa as well. तो इसी से आप जान सकते हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का Sensex सिर्फ इंडिया में नहीं, ग्लोबली रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक इंडेक्स है। अब बात करते हैं कैलकुलेट कैसे किया जाता है। तो इनिशियली जब स्टार्ट किया था 1978-79 में, तो उसका बेसिस था फुल मार्केट capitalisation.
फुल मार्केट capitalisation के ऊपर ये डिसाइड किया जाता था, but first September 2003 onwards the methodology that is being used is free float market capitalization methodology. Basically हम इन दोनों के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे अभी इसी वीडियो में। अब ये मार्केट capitalisation क्या है, बहुत ही इजी है। मार्केट capitalisation का मतलब है कि कंपनी के कितने शेयर इशू हो चुके हैं, उनको अगर मल्टीप्लाई कर दिया जाए करंट मार्केट प्राइस से, तो वो बन जाता है मार्केट capitalisation. मतलब अगर मेरे पास 100 शेयर आज हैं और मैं 100 शेयर को मार्केट में सेल करता हूं, तो जो भी पैसा मेरे पास आता है that is called market capitalization. उस कंपनी की वर्थ, अगर वो कंपनी हम आज सेल कर दें, सारे शेयर्स सेल कर दें उस कंपनी के, तो जो पैसा हमारे पास आता है we can call that market capitalization. और जितनी भी लिस्टेड कंपनी है BSE में, उन सबका मिला के मार्केट capitalisation कितना बन के आता है, one crore eighty five lakh twenty one thousand two forty eight point four eight crore. You can see कितना बड़ा अमाउंट है। तो कैसे फाइंड आउट करते हैं मार्केट capitalisation? बहुत ही इजी है। कितने कंपनी के शेयर्स इशूड हैं मल्टीप्लाई बाय आज क्या रेट चल रहा है मार्केट का। मतलब आज अगर मैं कंपनी के share market में सेल करता हूँ सारे के सारे, तो जितना पैसा मैं लेके अपने घर जाता हूँ वो बोलते हैं कंपनी का मार्केट capitalisation. और BSE में आज की डेट में more than 5000 plus company listed हैं। तो आप देख सकते हैं कि, अ, कितने, कितनी बड़ी संख्या में कंपनी यहाँ पर रजिस्टर्ड हुई हैं। अब बोलते हैं कि फ्री फ्लोट क्या होता है, जिस methodology को यूज करके हम Sensex बनाते हैं, Sensex कैलकुलेट करते हैं, that methodology is called free float market capitalization. बहुत ही सिंपल है। ये क्या होता है, फ्री फ्लोट का मतलब क्या होता है? मार्केट capitalisation तो हमने अभी सीखा है। फ्री फ्लोट क्या होता है? फ्री फ्लोट कुछ भी नहीं है, nothing but actual availability of stock of a company in the market for public investment. In short, जितने भी शेयर्स मार्केट में अवेलेबल हैं फॉर ट्रेडिंग, उसे बोलते हैं फ्री फ्लोट। अब सारे शेयर तो होते हैं, आपको ऐसा लगता होगा, ऐसा नहीं है। कुछ शेयर कंपनी के डायरेक्टर्स, फाउंडर्स अपने पास रखते हैं, तभी तो बोलेंगे रिलायंस का ओनर अगर मुकेश अंबानी अगर रिलायंस का ओनर है, he is holding the majority share holding. अगर मेजोरिटी शेयर होल्डिंग वो मार्केट में सेल करने के लिए अवेलेबल हो गए उसके शेयर्स तो ऑब्वियसली बात है वो ओनर नहीं रहेगा। तो कुछ शेयर्स को वो अपने पास रख लेते हैं कि वो हम सेल नहीं करेंगे। तो उन शेयर को अगर मैं इशूड शेयर में से माइनस कर दूँ तो that will be the free float market capitalisation. तो मतलब एग्जांपल के लिए हम बात करते हैं, एग्जांपल के लिए let's say Reliance Industries Limited has issued 10,000 shares. 10,000 shares हैं, उसमें से मुकेश अंबानी जी के पास लेट्स से 5,000 शेयर्स हैं एंड गवर्नमेंट ने होल्ड किए हुए कुछ शेयर्स, प्लेज किए हुए हैं शायद उन्होंने shares 2,000 shares. It means 7,000 shares can not be traded in the stock exchange. तो कितने शेयर्स ट्रेड में ट्रेड किए जा सकते हैं? That is 3,000। It means free float shares कितने हुए हमारे पास? 3,000। तो Free float market capitalisation जो होगा वो क्या होगा? 3,000 shares multiply by current market price. तो जो वैल्यू आएगी that will be the free float market capitalization. On this basis Sensex is being calculated. कैसे करेंगे कैलकुलेट हम अभी देखेंगे। The formula is this. तो free float market capitalization of top 30 companies divided by index divisor is called Sensex. तो Sensex बहुत ही इजी है कैलकुलेट करना। जो भी free float market capitalization of 30 shares है, हर शेयर की जो भी शेयर Sensex में है उस शेयर की free float market capitalization add कर देंगे और उसे डिवाइड कर देंगे इंडेक्स डिवाइजर से, तो जो फिगर आएगी उसे हम बोलते हैं Sensex. अब इंडेक्स डिवाइजर क्या है बेसिकली, क्वेश्चन ये बन के आता है। जैसे आप जानते हैं 1978-79 में Sensex की वैल्यू थी 100, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है इस टाइम पे भी कुछ ना कुछ इन 30 शेयर्स की मार्केट कैपिटलाइजेशन रही होगी। तो फॉर्मूला क्या बन के आता है, 30 शेयर्स मार्केट capitalisation ऑन 1978-79, तो उस समय कितना Sensex था हमारे पास? 100, ठीक है। और अब 30 शेयर्स की मार्केट कैपिटलाइजेशन कितनी है हमारे पास? Free float market capitalization of 30 shares today जो भी फिगर आती है हमारे पास, क्वेश्चन क्वेश्चन क्वेश्चन। अब इसको हम कंपेयर कर लेंगे। एक मैथमेटिकल सिंपल फॉर्मूला होता है, अगर 30 शेयर की मार्केट capitalisation 100 है तो ये आ जाएगी, एक शेयर वाली हो जाएगी 100 divided by 30 shares on 1978 79। और आज की डेट में जो वैल्यू निकालनी है हमें Sensex की, तो Sensex is equal to free float market capitalisation of 30 shares today multiply by 100, जो 1978-79 में Sensex की वैल्यू थी, and divided by free float market capitalisation of 30 shares on 1978-79। बहुत इजी है, मतलब आज की डेट में जो Free float है डिवाइडेड बाय जो उस समय Free float था इन शेयर्स का, multiply by 100। Quite easy. Now question ये आता है कि अब ये 30 शेयर्स हम सेलेक्ट कैसे करें? क्राइटेरिया होना चाहिए कुछ ना कुछ। विदाउट एनी क्राइटेरिया तो पॉसिबल ही नहीं है सिलेक्शन। तो हमारे पास दो क्राइटेरिया होते हैं, एक क्राइटेरिया बोलते हैं क्वांटिटेटिव, एक होता है क्वालिटेटिव। क्वालिटेटिव मतलब जहाँ पे कोई डेटा अवेलेबल नहीं है हमारे पास, and quantitative means when where we are having some amount of data. तो पहला क्वांटिटेटिव में जो है वो है मार्केट capitalisation. मतलब अभी हमने सीखा था मार्केट capitalisation क्या होता है, तो इस केस में क्या क्राइटेरिया है, तो company should be top 100 companies, मतलब कंपनी टॉप 100 कंपनीज में होनी चाहिए। और बेसिस क्या है, full market capitalisation. Full market capitalisation मतलब यहाँ पे Free float की बात नहीं कर रहे हैं हम, फुल मार्केट capitalisation के बेसिस पे company top 100 companies listed in under BSE होना चाहिए। Criteria number 1। Criteria 2, जो वेट है, weight, weight on free float, जो Free float हम निकालेंगे उसमें जो वेट है वो ग्रेटर देन इक्वल टू 0.5%, मतलब 0.5% से ज्यादा वेट होना चाहिए इंडेक्स में इस पर्टिकुलर सिक्योरिटी का। ठीक है, दूसरा क्राइटेरिया हमारा है वो है ट्रेडिंग फ्रीक्वेंसी। It means ये सिक्योरिटी जो भी कंपनी है उसकी सिक्योरिटी एवरी डे Every day, every trading day for the last one year, मतलब पिछले साल हर दिन जितने भी दिन ट्रेड हुआ है Sensex में, जितने भी दिन ट्रेड हुआ है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में, इस कंपनी में भी ट्रेड होना चाहिए। ऐसा ना हो कि इस दिन ट्रेडिंग ना हो। Next, average daily trade. On the basis of average daily trade, top 150 companies में होना चाहिए इसका नाम। On the basis of average daily trade, the company should be under 150 companies, top 150 companies के अंडर होना चाहिए on the basis of average daily trade as well as on the basis of average daily turnover. The company on the basis of listing, company कम से कम एक साल पुरानी तो होनी चाहिए। It means एक साल हो चुका हो कंपनी को लिस्ट हुए। And qualitative criteria, it says in the opinion of the company or in the opinion of the committee, क्योंकि सिक्योरिटी सिलेक्शन क्राइटेरिया में कमेटी डिसाइड करती है, जो कमेटी जिसे हम बोलते हैं इंडेक्स कमेटी। तो कमेटी डिसाइड्स कि कौन से शेयर्स का ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है, कौन से शेयर्स का नहीं है। अगर कंपनी कमेटी डिसाइड करती है रिकॉर्ड ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा है तो वो सिलेक्ट कर लेगी पर्टिकुलर कंपनी को। सो, अब हम बात करते हैं Sensex की करंट में क्या वैल्यू चल रही है। तो as on 17 December 2020, the value of Sensex is 46,890.34। और कौन-कौन सी कंपनीज इसके अंदर आती हैं वो आप इस वेबसाइट से B S E India dot com की वेबसाइट से जाके हमें B S E, B S E India dot com की वेबसाइट पे जाके Sensex पे क्लिक करोगे तो आपको detailed number of shares held by the company, free float market capitalization of the company, companies in, uh, BSE सब आ जाएगा। और ये कंपनीज कितने सेक्टर्स की हैं? 19 सेक्टर्स की, which includes oil and gas, housing finance, personal products, exploration, two-wheeler, three-wheelers, banks, and so and on and so forth. So hope आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो। काफ़ी कोशिश की हमने आपको Sensex के बारे में बताने की। आपके कोई भी सजेशंस हैं, कोई भी सुझाव हैं आपके, आप कमेंट बॉक्स में नीचे बता सकते हैं। और फ्यूचर में किसी भी टॉपिक के ऊपर आप चाहते हैं कि हम वीडियो बनाएं तो उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में प्लीज़ लिखें। Thank you so much, have a good day.